नमस्कार दोस्तों ग्यान सेंटर चैनल में मैं वीपिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ यह पावर फेक्टर पेनल बोड के दूसरे वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है इसमें हम देखेंगे के भाई ठीक है कैपिसीटर बेंक हम लोग इंस्टॉल कर लेते हैं mcb है कौन सा वायर काहां पर जाता है किस तरह के इस पैनल बोड के पावर वाइरिंग होती है सारी चीजे हम लोग यहां समझने की कोसिस करेंगा तो यहां पर बात चल रही है पावर वाइरिंग की तो सबसे पहले सप्लाई हम यहां पर देते हैं जो भी आपकी ग.» सबस्क्राइब उसका कनेक्षन डीजी वाला अलग हो जाए है ठीक है डीजी में यह डिस्कनेक हो जाएopen इसका कोई कनेक्षन नहीं है, जब डीजी का पावर हम लोग लेते हैं, तो पावर फैक्टर पेनल का हम यूद नहीं करते तो power factor में यह डीजी में डीजल जनेरेटर में यह यूद नहीं होगा government या फिर कोई company की तरफ से power supply आती उसमें यह यूज होगा वहीं power यहां पर हम लोग input करने वाल है यहां पर आपने इसको current दे दिया है इसमें power supply आ गई है यहां से कहां जा रही है यह देखिए यह input supply आ गई यहां से on up हो सकता है कोई भी problem आया यह इसको maintenance करना है तो इसको बंद कर सकते हैं हम लोग यह mccb लगा हुआ है जिसका rating है 600 amp का चलिए अब आगे बढ़ते हैं यह supply यहां पर आ जाएगी और यहां से देखिए power bank के लिए अलग अलग wire निकाले हुए है जैसे कि देखिए यह wire इस side के power bank में यहां पर जा रहे हैं यह आप साब साग देख सकते उसी type के इस type के box में power जो power bank है वहां पर यह six wire जा रहे है six wire इसमें जा रहे है उसी तरह से यहां से अलग अलग जगे पे हमने power ले लिया है simple सी आपको भासा में समझाओ यहां से यहां power लिया हुआ हुआ है इसके अंदर क्या आता है कहा power जाता है वह भी समझाओंगा यहां से power आया यह चैनल से अलग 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 सबसे पहले MCCB में पावर जाएगा, MCCB सेयों के यहां पर जाएगा, mccb में यहां से उद्धाबन ले लिया, mccb से तक्डशियोंड जब ओन यहां निक्रा हुआ है, है वह भी आभी आपको पता चला को दो यह जाएगा यहाँ पर यहाँ पर आया है यह जो लेगे ngard कर दिखावर दो चल गया अदर gagna के भी सब्सक्राइब को सकता है के अंदर लगे हुए थी तो नають गया जब भी contactor on होंगे तो यह capacitor on हो जाएगे, contactor off यह capacitor bank off हो जाएगी, उसी तरह से जितने भी channel है, इसको हम channel बोल सकते है, 1, 2, 3, सभी channel में यहाँ पर wire जाता है, last में power wiring जाती है, power factor bank के अंदर यह capacitor bank के अंदर जाती है, यहाँ पर आप देखिए CT लगा हुआ है, यह कुछ नहीं है, इसका ampere rating दिखाने के लिए आगे, हमने गेद लगाया हुआ है, ताकि एक एक channel का ampere भी हम rating यहाँ पर देख सकते हैं, बस उतना ही है, इसका control wiring कुछ नहीं, CT में ना ओल्रेडी वीडियो बनाया है, कैस, ampere meter आप कैसे install कर सकते है, analog, ठीके, analog ampere meter लगे हुए है, ज आपे खतम होती है, तो पूरे का पूरे आपने power wiring देखा, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, कि power factor controller, control panel board में किस तरह से power wiring किया जाता है, किस तरह से capacitor bank install किया जाता है, क्या क्या equipment आते हैं, किस तरह आप wiring कर सकते हैं, अगर समझ में आ गया तो वीडियो को like कर दीजिए, वी यूट्यूब में ऐसे वीडियो आपको बहुत ही कम मिलेंगे, जही हिन बंदे मातरम